मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में आयोजित कैबिनेट की बैठक में स्कूल खोलने को लेकर बड़ा फैसला लिया गया। कैबिनेट ने 2 अगस्त से छात्रों के लिए स्कूल खोलने को मंजूरी दे दी है। स्कूलों में एसओपी के साथ दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं की कक्षाएँ शुरू की जाएँगी।
इन कक्षाओं के लिए आवासीय और आंशिक आवासीय विद्यालय भी सभी मानक संचालन प्रक्रियाओं का पालन करते हुए खोले जा सकेंगे। विश्वविद्यालयों के शोध विद्यार्थियों को विश्वविद्यालय प्राधिकरण द्वारा अधिसूचित तिथियों से विश्वविद्यालय आने की अनुमति प्रदान की जाएगी। मंत्रिमंडल ने पांचवीं और आठवीं कक्षाओं के विद्यार्थियों को पढ़ाई संबंधी किसी संशय के निवारण के लिए 2 अगस्त 2021 से स्कूल आने की अनुमति प्रदान करने का निर्णय लिया। बैठक में कोचिंग, ट्यूशन और प्रशिक्षण संस्थानों को इस वर्ष 26 जुलाई से मानक संचालन प्रक्रियाओं का पालन करते हुए खोलने की अनुमति प्रदान की गई है। मंत्रिमंडल ने लोगों की सुविधा के लिए जिला कुल्लू के निरमंड और जिला Shimla के कोटखाई और जुब्बल में तीन उपमंडल कार्यालय खोलने की स्वीकृति प्रदान की। बैठक में सिरमौर जिला के विकास खंड पांवटा साहिब के पुनर्गठन से तिल्लोधार में नया विकास खंड बनाने का निर्णय लिया गया है। मंडी जिला के सुंदरनगर व बल्ह विकास खंडों के पुनर्गठन से धनोटू के शेगली में नया विकास खंड बनाने का भी निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश सचिवालय में सीधी भर्ती द्वारा जेओए के 100 पद भरने का निर्णय लिया। Shimla जिला के कोटखाई स्थित कलबोग में नई उप तहसील और जुब्बल कोटखाई के टिक्कर में अग्निशमन केंद्र खोलने का भी निर्णय लिया गया है। मंत्रिमंडल में मरीजों की सुविधा के लिए डॉक्टर राधाकृष्णन राजकीय आयुर्विज्ञान महाविद्यालय हमीरपुर में चार दशमलव दो आठ करोड़ रुपए की लागत से सिटी स्कैन 128 स्लाइस मशीन खरीदने का निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने जिला बिलासपुर के ब्राहड़ी में महिला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान को सह शैक्षणिक औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान और सर्वेयर और ऑफिस असिस्टेंट सह कंप्यूटर ऑपरेटर के दो ट्रेड्स को सीटों सहित मोटर वाहन मैकेनिक और फीटर में परिवर्तित करने का निर्णय लिया। मंत्रिमंडल ने सूचना एवं जनसंपर्क विभाग में चालकों के तीन पदों को दैनिक वेतन भोगी आधार पर भरने का निर्णय लिया। खाद्य आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले विभाग में चौकीदार के पाँच पद दैनिक वेतन भोगी आधार पर भरने का भी निर्णय लिया गया है। मंत्रिमंडल ने बिलासपुर जिला के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला हटवाड़ का नाम बदलकर शहीद सूबेदार संजीव कुमार राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला हटवाड़ रखने को भी अपनी स्वीकृति प्रदान की। शहीद सूबेदार संजीव कुमार को उनकी वीरता और साहस के लिए मरणोपरांत शहीद सम्मान कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया था। प्रदेश में कोविड 19 की स्थिति, कोरोना महामारी की संभावित तीसरी लहर से निपटने की तैयारियों और शिक्षा बोर्ड के परीक्षा परिणाम, यूजीसी के दिशा निर्देशों व शिक्षा संस्थानों को खोलने पर भी मंत्रिमंडल के समक्ष प्रस्तुति दी गई। Bureau report, city channel, Shimla.